नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार Government Education में। सो दोस्तों, आज ही की न्यूज़ है ईएसबी और MPPSC से संबंधित है और जिन लोगों का चयन MPPSC 2019 और 20 जो परिणाम आए हुए हैं तो चयनित हुए हैं, उन सभी को शुभकामनाएं। दो दो बार जो है वो आपका लिस्ट देखने को मिल जाएगा, दो दो बार चयनित हो चुके हैं, लेकिन ज्वाइनिंग एक ही मिलेगी। तो ये जो है वो MPPSC का रिजल्ट जो जारी किया गया है वो 87% वाले की जो मेन लिस्ट है वो किया गया है और बाकी की जो 13% है वो नहीं किया गया है। जैसे कि 27% आरक्षण की बात की गई है, है ना, तो वो नहीं है। अब यहाँ पर आप देखोगे कि अभी तक मध्य प्रदेश में ईएसबी के द्वारा कोई भी रिजल्ट जारी नहीं किया गया है, तो इसके संबंध में ये काफ़ी इम्पोर्टेंट न्यूज़ देखने को मिल रही है जो आने वाले समय में आपको रिजल्ट जो है वो देने के संबंध में है। और आज जो आंदोलन है, या आंदोलन नहीं एक कहा जाए ज्ञापन दिया जाएगा, जिसमें अपनी मांग जो रहेगी, आपने यूट्यूब चैनल की पोस्ट पर देखा होगा कि इसमें हमारी जो क्या मांग है, जो रुके हुए रिजल्ट हैं उनको जो है वो दिया जाए। और बात की जाए तो जैसे यहाँ पर आप देख रहे हो जो करीबन 8 मंथ से रुके हुए रिजल्ट हैं और जो PATWARI की रिपोर्ट वगैरह होगी उसको भी जो है वो जल्द से जल्द जो है वो आ, सामने लाया जाए। ये सब के संबंध में जो है वो आज ये ज्ञापन दिया जाएगा, तो आप सभी लोग जो है वो इस पे सहयोग कीजिएगा, आप ही के लिए है। आ, और, और यहाँ पर आप देखोगे कि जो 27,912 पदों पर भर्ती के लिए 6 भर्तियाँ परीक्षाओं के अटके हैं नतीजे। ईएसबी MPPSC की राह पर आरक्षण विवाद के बीच रिजल्ट घोषित करने जीएडी से मांगा मार्गदर्शन। ओके, जीएडी की बात की जाए तो जो सामान्य प्रशासन विभाग होता है, डिपार्टमेंट होता है, उससे जो है इन्होंने रिजल्ट घोषित करने के लिए जो है वो मार्गदर्शन मांगा है कि किस बेस पर हम जो है वो रिजल्ट बनाएं। 87 जो मध्य प्रदेश में ओबीसी का जो आरक्षण अटका हुआ है 27% का, उस हिसाब से, या जो पहले का है उस हिसाब से। तो यहाँ पर आप देखोगे बहुत सारी जो परीक्षाएं हैं सारे के सारे जो है वो रिजल्ट रुके हुए हैं। तो अभी MPPSC के द्वारा जारी कर दिया गया है, तो अभी फ़िलहाल इसका भी रिजल्ट देखने को मिलेगा जो ईएसबी में परीक्षा कराए हुए हैं। तो यहाँ पर आप देखोगे MPPSC ने आरक्षण विवाद से निपटने के लिए सामान्य प्रशासन विभाग का दिया गया फॉर्मूला 87 13 13 लागू करके जो है वो रखा है इन्होंने। और अब ईएसबी भी अपने नोडल डिपार्टमेंट सामान्य प्रशासन विभाग के पास रिजल्ट जारी के लिए मार्गदर्शन लेने पहुंचा है। हालांकि अब तक हाईकोर्ट में ओबीसी आरक्षण विवाद का मामला विचार, विचाराधीन होने के बाद भी ईएसबी संबंधित विभागों के भर्ती नियमानुसार ओबीसी को 27% आरक्षण देकर रिजल्ट घोषित करता रहा है। तो पिछली जो परीक्षाएं उसमें जो है वो उन्होंने 27% आरक्षण पर ही जो है वो ओबीसी का रिजल्ट जो है वो जारी किया गया था, ठीक है। अब लेकिन जो पिछली सब इंजीनियर की भर्ती में विवाद बढ़ने से ईएसबी ने रिजल्ट घोषित करने से पहले स्थिति स्पष्ट करना चाहता। देखिए, कुछ ईएस जो सब इंजीनियर की भर्ती निकली उसमें जो है वो कुछों को ज्वाइनिंग मिल चुकी है, कुछ रह गए हैं बिकॉज ऑफ जो 27% ओबीसी आरक्षण की वजह से। ओके, यहाँ पर आप देखोगे कि जिसमें कुल पद में से 87% पदों को मुख्य भाग मानकर रिजल्ट घोषित किए जाते हैं, जिसमें ओबीसी को 14% आरक्षण दिया गया और शेष को जो है वो 13% आरक्षण और अनारक्षित वर्ग प्रभावी सूची तैयार की जाती है। तो ये जो है वो सूची तैयार की जाती है। यहाँ पर आप देखोगे कि ईएसबी ने इसलिए मांगा मार्गदर्शन, किस लिए मांगा गया कि ईएसबी द्वारा जो आयोजित ग्रुप 3 सब इंजीनियर भर्ती 2022 में ओबीसी आरक्षण को 27% देने पर उम्मीदवार कोर्ट पहुंच गए थे और यह मामला जो है वो उलझ गया था। जीएडी ने भर्ती को लेकर 26 जून को गाइडलाइन जारी कर कहा कि ओबीसी के लिए आरक्षित 27% पदों में 13% पर होल्ड कर के जो है वो रखना है, है ना, किया जाए। यानी MPPSC में फॉर्मूला जो है 87 13 13 को लागू किया गया, लेकिन विभागों ने रिजल्ट रिवाइज करा के जो है वो बिना ही उक्त भर्ती में ओबीसी कैटेगरी को बॉटम में 13% उम्मीदवार की नियुक्ति रोक कर टॉप में 14% को जो है वो चयनित किया गया। अब बाकी की जो परीक्षाएं हैं ये आप देखोगे यहाँ पर ये सारे के सारे जो है वो रिजल्ट रुके हुए हैं। सबसे पहली बात तो PATWARI का ही आता है, उसकी रिपोर्ट नहीं है, तो उसके बारे में ना तो अभी तक कोई खबर आती है, ना कुछ पता पड़ता है कि रिपोर्ट कहाँ गई, क्या हुआ है, क्या नहीं हुआ है। अगर रिपोर्ट में बहुत ही निगेटिविटी है तो सीधी बात है कि एग्ज़ाम को कैंसिल कर नहीं देना चाहिए, ठीक है। कैंसिल करके उसको जो दोषी हैं उनको सज़ा मिलनी चाहिए। कैंसिल का मतलब ये नहीं है कि कैंसिल करके दोबारा से, भाई जो दोषी हैं उनको सज़ा भी तो मिलनी चाहिए। ये हमारी जो है वो सिंपल सी मांग होगी। और बाकी जितने भी जो भर्ती है, जैसे कि अगर कैंसिल होती है तो जल्द से जल्द उसके भर्ती की जो है प्रक्रिया शुरू की जाए, ठीक है। वहीं बात की जाए तो जो POLICE कांस्टेबल के जो 7090 पद निकाले गए थे, हाई स्कूल टीचर के हो गए, ग्रुप 1 सब ग्रुप 2 के हो गए, ठीक है, ग्रुप 4 के जो हो गए 3000 के पद करीबन निकाले गए थे, ग्रुप फायर हो गए, वन रक्षक, जेल पैरी, ये सभी की परीक्षाओं के रिजल्ट जो है वो जल्द से जल्द घोषित किए जाएं। क्योंकि देखिए POLICE कांस्टेबल हो गया और फिर फॉरेस्ट गार्ड और जो जेल पैरी है, इनके फिजिकल भी होते हैं, ठीक है ना। तो आप समझिए कि रिजल्ट जारी होंगे तो एक महीने बाद जो है वो फिजिकल भी होते हैं। और जाहिर सी बात है बहुत से विद्यार्थी हैं तीन तीन चार चार महीने से दौड़ने में लगे हुए हैं, तो उन वो कब तक दौड़ते रहेंगे।
इस तरीके से जो है वो सारी चीज़ें जो है वो रुकी हुई हैं। घोषित करेंगे नतीजे। आरक्षण व्यवस्था को लेकर जी ए डी से मार्गदर्शन मांगा है। जैसे ही जी ए डी गाइडलाइंस मिलती है उसके अनुसार जो है वो रिजल्ट घोषित कर दिए जाएंगे। ठीक है, तो ये सब जो है वो न्यूज़ है। फ़िलहाल तो आज का जो हमारा ज्ञापन है वो दिया जाएगा, तो आप लोग जो है वो ज़रूर जो है वो इसमें शामिल होइएगा। सिंपल सी मांगे हैं हमारी, शांतिपूर्वक चीज़ें जहाँ हमें करनी है, कहीं कोई हंगामा ना कोई ऐसा कुछ भी नहीं करना है, वायलेंस नहीं होना है। हमें सिंपल सा है रिजल्ट चाहिए। विद्यार्थियों की सबसे बड़ी दुविधा ये है कि भर्ती निकालने के लिए आंदोलन करते हैं, घोटाले हो जाएं उसके लिए आंदोलन करते हैं, रिजल्ट रुक जाए उसके लिए आंदोलन करते हैं, ज्वाइनिंग रुक जाए उसके लिए आंदोलन करते हैं। ठीक है ना। तो आप देखिए कि बस आंदोलन ही कर करके एक एक पड़ाव पर जो है वो विद्यार्थियों को कोई भी कुछ भी बयान नहीं देखने को नहीं मिलता है। मंत्रियों के द्वारा कि कोई प्रक्रिया जो है वो सही की जाए। ठीक है, बाकी की के धर्म के नाम पर आप बहुत सारे देखोगे कि ये होर्डिंग हटा दी, ये फलाना ढिकाना, लाउड स्पीकर, लेकिन विद्यार्थियों के जीवन, उनके जो ज़िंदगी है उसको संवारने के लिए एक भी मंत्री का कुछ भी ऐसा बयान देखने को नहीं मिलता है। ये बड़ी दुर्भाग्य की बात है कि जिस देश के युवाओं के भरोसे आने वाला जो हमारा भविष्य है वो सुधरेगा, तो उनके भविष्य पर ही कुछ भी कोई मंत्री नहीं बोलता है। ठीक है, फ़िलहाल देखते हैं आने वाले समय में जल्द ही जो है वो रिजल्ट जारी होंगे और आने वाला जो समय है I hope आप सभी के लिए अच्छा हो, क्योंकि 2023 में जो घटनाएं हुई हैं उससे मुझे नहीं लगता कि किसी भी स्टूडेंट का, खासकर जो मध्य प्रदेश के स्टूडेंट हैं जिन्होंने तैयारी की है, उनके लिए अच्छा गुजरा होगा। क्योंकि ये साल परीक्षाएं तो हुई लेकिन उनके रिजल्ट जारी नहीं हुए, ना तो किसी को ज्वाइनिंग मिली, कहीं कुछ अटका हुआ है। ठीक है, मिलते हैं, बाकी जो भी अपडेट रहेगी आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा। तो चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, वीडियो को लाइक कर देना। बहुत बहुत धन्यवाद।